Hello everyone, B.Sc second year की इस क्लासेस में आप सभी का स्वागत है। Good morning to everyone, good morning to all. आज हम लोग इस लेक्चर में पढ़ेंगे sericulture, जिसको रेशम कीट या फिर रेशम उत्पादन के नाम से जाना जाता है। सभी स्टूडेंट जल्दी से ज्वाइन करें और मैं एक कुछ चीज़ें पूछना चाहता हूँ, क्या सभी स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं? ठीक है, रजिस्ट्रेशन हो चुका है सभी स्टूडेंट का एनडीएलआई की वेबसाइट पर। ठीक, अगर नहीं हुआ है तो जल्दी से जल्दी करें और रजिस्ट्रेशन जैसे ही कंप्लीट होता है आपका उसकी स्क्रीनशॉट लें और स्क्रीनशॉट को ग्रुप में भेजें, स्टडी ग्रुप में। हम लोग डिस्कस करते हैं नेक्स्ट टॉपिक, जिसको sericulture या रेशम उत्पादन के नाम से जाना जाता है। तो सबसे पहले जनरल इंट्रोडक्शन, जनरल इंट्रोडक्शन देखते हैं कि what is the sericulture, sericulture क्या होता है, रेशम कीट उत्पादन क्या होता है। ठीक है, तो जैसा कि आप सभी को पता है कि रेशम उत्पादन, रेशम उत्पादन में क्या किया जाता है, रेशम का उत्पादन किया जाता है। और रेशम से क्या बनती हैं, रेशम से, ठीक है, कीमती वस्त्र, वस्त्र बनते हैं, बहुत सारे टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज या टेक्सटाइल्स बनते हैं। बहुत सारे टेक्सटाइल इंडस्ट्री इंडियाज में इस्टेब्लिश हैं। देखते हैं general introduction. The word sericulture is derived from Greek word seros. Seri means silk and kos means culture. तो sericulture एक ग्रीक वर्ड, ठीक है, sericulture क्या कौन से वर्ड है, एक ग्रीक वर्ड से डिराइव हुआ है और ग्रीक वर्ड सिरोस से डिराइव हुआ है, जिसका मतलब सेरी मीन्स, सेरी का मतलब होता है silk और काश का मतलब होता है कल्चर। सेरी मीन्स silk और कॉस मीन कल्चर मीन्स सेरी। और सेरी किसको बोलते हैं हम लोग, सेरी बोलते हैं हम लोग
काम पे नहीं जा सकता।
नहीं जा तो मतलब भेजते तो आते नहीं वहाँ।
ओके, हाँ, sericulture. तो सेरी मीन्स, सेरी हम लोग बोलते हैं किसको? सेरी बोलते हैं हम लोग रेशम को। रेशम को क्या बोलते हैं? सेरी। और कल्चर मीन कल्चर करना, तो रेशम कल्चर आप इस तरह से बोल सकते हैं कि रेशम का कल्चर करना sericulture कहलाता है। Sericulture has emerge as a agro based cottage industry. तो sericulture क्या है? एग्रो बेस्ड कॉटेज इंडस्ट्री है और आजकल ये बहुत ही ज़्यादा इमर्ज हुआ है, ठीक है। आजकल नहीं, बहुत पहले से ये इमर्ज है। आपको पता होगा कि सेरिकल, sericulture बेस्ड कितनी इंडस्ट्रीज़ इंडियाज़ में डेवलप हैं, बहुत सारे टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ वगैरह डेवलप हैं। The rearing of silkworm for production of silk is called sericulture. तो sericulture में क्या किया जाता है? silk worm को रियर किया जाता है और silk worm से फिर silk रियर किया जाता है, silk को प्राप्त किया जाता है। तो हम लोग बोल सकते हैं कि silk worm को रियर करना, ठीक है, silk worm को रियर करना और इनसे क्या प्राप्त करना, इनसे रेशम प्राप्त करना, इनसे रेशम प्राप्त करना क्या कहलाता है? Sericulture कहलाता है। In fact sericulture refers to the mass scale rearing of silk producing organism in order to obtain silk. तो sericulture को हम लोग दूसरी तरफ से वो क्या बोल सकते हैं कि sericulture में क्या किया जाता है, बहुत ही ज़्यादा स्केल में, मास स्केल में क्या किया जाता है, silk प्रोड्यूसिंग ऑर्गेनिज्म होता है उनको रियरिंग किया जाता है और उनसे silk को प्राप्त किया जाता है, ठीक है। लार्ज स्केल आप बोल सकते हो या मास स्केल में क्या किया जाता है, silk प्रोड्यूसिंग ऑर्गेनिज्म को रियर किया जाता है और उनसे silk को प्राप्त किया जाता है। Silk is secreted by silk gland of the silkworm and its fibrous protein of insect origin. क्या बोल रहे हैं, silk क्या होता है, silk, silk worm के, ठीक है। Silk किससे सिक्रेट होता है, silk, silk worm जो रेशम का कीड़ा होता है जिसको हम लोग silk worm बोलते हैं, इनके silk ग्लैंड से, इनके silk ग्लैंड से सिक्रेट होता है, ठीक है, silk ग्लैंड से सिक्रेट होता है। और ये जो एयर के प्रेजेंस में यही क्या किया जाता है, silk ग्लैंड से सिक्रेट होने वाला ये लेटेक्स प्रोटीन्स क्या कर लेता है, हवा के संपर्क में आता है तो ये सॉलिडिफाई हो जाता है। तो एक तरह से क्या होता है, एक प्रोटीन होता है जो कि इंसेक्ट ओरिजिन का होता है। Silk fibre consist two type of protein namely fibroin and sericin. तो silk worm होता है उसमें दो तरह के प्रोटीन पाए जाते हैं। जो silk का जो आप थ्रेड देखते हो उसमें दो प्रकार के प्रोटीन्स पाए जाते हैं। एक होता है फाइब्रोइन प्रोटीन जो अस्सी परसेंट पाया जाता है जिसकी अमाउंट, और एक होता है सेरिसिन जो कि ट्वेंटी परसेंट। तो ये दोनों प्रोटीन मिलकर क्या बनाते हैं, silk का जो थ्रेड होता है उसी का फॉर्मेशन करते हैं। जब ये ठीक है, इस, इसको ये लिक्विड फॉर्म में सिक्रीट करते हैं, बहुत ही थिन लिक्विड फॉर्म में क्या करते हैं, silk का वर्म सिक्रीट करते हैं अपने silk ग्लैंड से। जैसे ही ये एयर के कांटेक्ट में आती हैं, हवा के संपर्क में, ये सॉलिडिफाई हो जाती हैं। China rank first in the production of silk. India is the second largest producer of silk after China. तो चाइना में सबसे अधिक क्या होता है, silk का प्रोडक्शन होता है। हाँ, पूरे कंट्रीज़ की बात कीजिए वर्ल्ड का, वर्ल्ड में तो silk का सबसे अधिक उत्पादन चाइना में होता है। उसके बाद इंडिया क्या होता है, सेकेंड नंबर पर है। It is also the largest consumer of silk in the world. Other major silk producing country are Japan, South Korea and Brazil. तो कहने का मतलब ये है कि जो ये silk है, ठीक है, उस सबसे ज़्यादा कंज्यूम कहाँ पे होता है, ये तो इंडिया में। इंडिया में silk का सबसे ज़्यादा कंज्यूम होता है, सबसे ज़्यादा लार्जेस्ट कंज्यूमर है, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा खपत silk की कहाँ होती है, भारत में। और यहाँ आप देखे होंगे कि तरह तरह की साड़ियाँ देखने को मिलती हैं, silk साड़ी, बनारसी साड़ी, तरह तरह की साड़ियाँ, ठीक है, ओके। दूसरे अदर कंट्री की बात की जाए जो कि silk पर प्रोड्यूस करती हैं तो उनमें जापान है, साउथ कोरिया है और ब्राज़ील है। India Karnataka is the largest produce producer of silk. अगर भारत में बात करें, इंडिया में बात करें तो इंडिया में कर्नाटका एक ऐसा राज्य है जहाँ पर सबसे अधिक मात्रा में silk की उत्पादन की जाती है। India produce all variety of silk namely tussar, Muga, mulberry and eri silk. तो भारत में सभी प्रकार की सभी वैरायटीज़ की silk क्या किया जाता है, प्रोड्यूस किया जाता है, इनका प्रोडक्शन किया जाता है, चाहे वो tasar silk हो, Muga silk हो, mulberry या फिर eri silk हो। What is silk sericulture? तो हमने अभी देखा था कि sericulture क्या है। तो sericulture में silk प्रोड्यूसिंग ऑर्गेनिज्म को क्या करना, रियर करना और उनसे silk प्राप्त करना ही क्या कहलाता है, sericulture कहलाता है। Sericulture or silk farming is the rearing of silk worm for the production of raw silk. तो क्या बोल रहे हैं हम लोग, sericulture या silk farming किसको बोल रहे हैं कि silk worm को क्या करना, रियरिंग करना और उनसे silk, ठीक है, कच्चे silk का क्या करना, प्रोडक्शन करना, बहुत ही ज़्यादा या फिर बहुत ही हायर अमाउंट में रॉ silk का प्रोडक्शन करना ही क्या कहला रहा है, sericulture कहला रहा है। Sericulture is both an art and science of raising silk worm for silk production. तो sericulture को क्या बोलते हैं, एक तरह से आर्ट और साइंस का क्या कहे मिक्सचर है, जिसमें आर्ट और साइंस का एक कला, एक तरह से sericulture एक तरह से कला भी बोल सकते हैं और एक तरह से साइंटिफिकली इन्वॉल्व प्रोसेस भी है, जिसमें क्या किया जाता है, silk worm को या फिर silk worm को रियर किया जाता है किसी किस चीज़ के लिए, तो for the production of silk, silk के प्रोडक्शन के लिए silk worm को रियरिंग किया जाता है।
Amongst species of silkworm Bombyx mori is the most widely used. ठीक है, तो silk की बहुत सारी स्पीसीज हैं, लेकिन उनमें से Bombyx mori, ठीक है, Bombyx mori जो silk worm की स्पीसीज है वो सबसे अधिक यूज़ होती है silk worm के प्रो-, अ, silk प्रोडक्शन में। ठीक है, तो कौन सी silk worm सबसे अधिक, सबसे अधिक यूज़ होती है? तो Bombyx mori सर्वाधिक यूटिलाइज या फिर मोस्ट वाइडली यूज्ड स्पीसीज है for the purpose of production of silk. Silk is known as the queen of textile and biosteel because of its strength. तो silk को क्या कहा जाता है? तो silk को क्वीन ऑफ टेक्सटाइल कहा जाता है। ठीक है, silk को क्या कहा जाता है? क्वीन ऑफ टेक्सटाइल के नाम से जाना जाता है। साथ ही साथ इसकी स्ट्रेंथ, इसकी मजबूती बहुत ही ज़्यादा होती है, इसलिए हम लोग इसको biosteel भी बोलते हैं। आप जानते हैं कि स्टील की मजबूती होती है, तो इसलिए हम लोग इसकी स्ट्रेंथ होने के कारण इसको biosteel कहते हैं। ठीक है, sericulture देख लिए तो what is the moriculture. ठीक है, moriculture किसको बोलते हैं? Moriculture is the science of mulberry cultivation to rear silk worm for silk production. It is an important agriculture part of sericulture. तो sericulture का ही एक भाग है moriculture, जिसमें मेनली mulberry silk को, ठीक है, मेनली mulberry silk worm को क्या किया जाता है, रियर किया जाता है silk प्रोडक्शन के लिए। तो स्पेसिफिकली अगर हम लोग mulberry silk, mulberry silk worm की बात कर रहे हैं या mulberry, अ, silk की बात कर रहे हैं तो उसको हम लोग बोलेंगे <coughs> moriculture. ठीक है, तो ये भी एक sericulture का ही एक पार्ट है। Mulberry belong to the genus Morus of the family Moraceae. तो ये जो mulberry है कौन से जीनस से बिलोंग करती है? मोरस से। ठीक है, मोरस जीनस और फैमिली मोरेसी से। Bombyx mori feed specially on white mulberry leaf. तो जी ये जो Bombyx mori, mori की जो स्पीशीज है ये क्या करती है, यही स्पेसिफिकली mulberry सीड्स को या फिर mulberry की जो पत्तियां होती हैं उनको ईट करती हैं और इन्हीं से फिर silk प्रोड्यूस करती हैं। Different types of silk worm. तो अलग-अलग टाइप्स के silk worm हैं और अलग-अलग जगह पर अलग-अलग टाइप्स के silk worm को silk प्रोडक्शन के लिए यूज़ किया जाता है और सबके अलग-अलग कमर्शियल वैल्यूज़ हैं। There are five major types of silk of commercially importance obtained from different species of silkworm, which in turn feed on a number of food plants except mulberry. Other varieties of silk are generally termed as a non-mulberry silk. तो क्या बोल रहे हैं, there are five major type के, ठीक है, पांच मुख्य रूप से कमर्शियल इंपॉर्टेंस के silk worm प्रेजेंट हैं जो कि silk प्रोड्यूस करते हैं।
ठीक है, पांच अलग अलग टाइप्स के silk, और इनका क्या है, इनका कमर्शियल इंपॉर्टेंस है। और इन पांच अलग अलग टाइप के silk को प्रोड्यूस करने के लिए पांच अलग अलग टाइप्स के silk worms भी हैं। ठीक है, obtain from different species of silkworm, अलग अलग टाइप के silk worm से क्या किया जाता है, ये पांच प्रकार के silk को प्राप्त किया जाता है। ठीक है, ये जो म-, अ, स-, क्या बोलते हैं silk worm होते हैं, वे अलग अलग टाइप्स के प्लांट को भी क्या करते हैं, फीड करते हैं, अलग अलग टाइप्स के प्लांट्स को ईट करते हैं। ठीक है, तो अगर जो मल-, mulberry mulberry silk किसको बोल रहे हैं, mulberry silk जो mulberry की लीव्स को ईट कर रहे हैं उसको mulberry silk, और बाकी को नॉन mulberry. ठीक है, mulberry and non mulberry silk. India has a unique distinction for producing all this commercial variety of silk. तो भारत में ये जो silk हैं, अलग-अलग टाइप्स के silk, सभी टाइप्स के लगभग silk क्या किया जाता है, प्रोड्यूस किया जाता है, सभी प्रकार की वेराइटीज़ के silk प्रोड्यूस किया जाता है। मेनली silk worm की बात करें तो हम लोग यहाँ देखिए अलग-अलग टाइप्स के silk worm भी होते हैं। तो mulberry silk worm होता है, ठीक है, tasar silk worm, oak tasar silk worm, eri silk worm और Muga silk worm. तो ये अलग-अलग टाइप से क्या हैं, silk worm हैं। यहाँ ठीक है, यहाँ ये एक ब-, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टेबल है जिसमें Types of Silk, इनका साइंटिफिक नेम एंड कौन सी फैमिली से बिलोंग करते हैं, ठीक है, क्या होस्ट प्लांट है, कौन से प्लांट को ये ईट करते हैं, फेड करते हैं और कौन-कौन से राज्यों में प्रोड्यूस किया जाता है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टेबल है, इसको आप लोग कोशिश करना याद करने की। तो फर्स्ट हम लोग बात करें mulberry silk, ठीक है, जो कि वाइट या क्रीम कलर का होता है। इसका साइंटिफिक नाम क्या है, Bombyx mori, जो कि फैमिली बॉम्बी सीडी से बिलोंग करती है। और ये mulberry प्लांट को, जिसको मोरस स्पीसीज बोला जाता है, उनको क्या करती हैं, फीड करती हैं, उनको ईट करती हैं। और mulberry silk या Bombyx mori से silk प्रोड्यूस किया जाता है मेनली कहाँ कहाँ पर, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश। सेकेंड हम लोग बात करें Tropical Tasar silk, जिसको ठीक है कॉपरिस silk के ना, कॉपरिस इन कलर, ये कॉपर कलर के होते हैं, कॉपरिस कलर के होते हैं। कौन, Tropical Tasar silk. और इनका साइंटिफिक नाम क्या है, इनका साइंटिफिक नेम है Antheraea mylita, ठीक है, Antheraea mylita. और ये सैटर्निडी फैमिली से बिलोंग करती हैं। कौन से प्लांट को ईट करती हैं, अर्जुन, जिसको Terminalia arjuna के नाम से जाना जाता है, asan एंड sal, जिसको Shorea robusta बोलते हो आप लोग। और मेनली कौन से स्टेट में प्रोड्यूस किया जाता है, Tropical Tasar, झारखंड, ओडिशा, छत्तीसगढ़, वेस्ट बंगाल, आंध्र प्रदेश। थर्ड है oak tasar silk, जिस ठीक है temperate silk के नाम से जाना जाता है इसको। अगेन इसका साइंटिफिक नेम क्या है, एंथेरिया पायरोली, ठीक है। यहाँ फर्क है जीन, जीनस में, ध्यान रखिएगा, स्पीशीज में। यहाँ Antheraea mylita है, यहाँ की स्पीशीज क्या है, Antheraea pyroli.
क्वेरकस स्पीशीज को ये ईट करती हैं, फीड करती हैं और सब हिमालयन बेल्ट में इनको प्रोड्यूस किया जाता है। चौथे प्रकार के silk हैं जिसको eri silk बोला जाता है, वाइट कलर की होती हैं। सामिया साइंथिया इसका क्या है, साइंटिफिक नेम है और सैटर्नडी फैमिली से ये भी बिलोंग करता है। कैस्टर जिसको रिसिनस क्यूमिनस के नाम से जाना जाता है, ये होस्ट प्लांट है, इसी को ये फीड करते हैं। और north eastern state Bihar, West Bengal, Odisha इनमें इनको प्रोड्यूस किया जाता है। Muga silk जो कि गोल्डन येलो कलर का होता है, इनका साइंटिफिक नाम क्या है, एंथेरिया आसामा। ये भी फिल्म फैमिली सैटर्निडी से बिलोंग करती है। और ये सोम जिसको पर्सिया बॉम्बिसिना के नाम से जाना जाता है, इस प्लांट को ये फीड करती हैं। जैसे साथ ही साथ ये सोलू जिसको लिस्टीरिया के नाम से जाना जाता है, इस प्लांट को फीड करती है। प्लांट के जो लीव्स होते हैं उनको फीड करती हैं, ईट करती हैं। और मुख्य रूप से असम में इसको क्या किया जाता है, उगाया या प्रोड्यूस किया जाता है, ठीक है, इसको कल्चर किया जाता है। किसको, Muga silk को। अब हम लोग देखते हैं अलग अलग silk worm के बारे में थोड़ा सा। तो सबसे पहले Bombyx mori, ये जिसको हम लोग mulberry silk के नाम से जाना जा, जानते हैं। The bulk of commercial silk produced in the world comes from this variety and often silk generally refers to the mulberry silk. तो सबसे अधिक मात्रा में पूरे विश्व में कौन सी स्पीशीज से silk प्रोड्यूस की जाती है, तो वो Bombyx mori से सबसे अधिक वर्ल्ड्स में, पूरे विश्व में क्या की जाती हैं, silk प्रोड्यूस की जाती हैं। ठीक है, इसलिए जनरली हम लोग जो silk होता है उसको mulberry silk बोलते हैं। Mulberry silk comes from silkworm Bombyx mori which solely feeds on the leaves of mulberry plants. तो mulberry silk, mulberry कौन से, mulberry silk कौन से silk worm से प्रोड्यूस होता है, तो मेनली हम लोग यहाँ बात कर रहे हैं Bombyx mori. ठीक है, Bombyx mori mulberry silk को प्रोड्यूस करती है, एक्सक्रीट करती है। और ये मुख्यतः किस पर डिपेंड रहती है, mulberry प्लांट पर डिपेंड रहती है और mulberry प्लांट को ही ये ईट करती है मुख्य रूप से, इसलिए इसको mulberry silk के नाम से जाना जाता है। ये किसी दूसरे प्लांट को फीड या ईट नहीं करती है। In India the major mulberry silk producing state are Karnataka, Andhra Pradesh, West Bengal, Tamil Nadu and Jammu and Kashmir, which together account for 92% country's total mulberry raw silk production. तो अगर हम लोग भारत में बात करें mulberry silk प्रोडक्शन की, तो कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, वेस्ट बंगाल, तमिलनाडु, जम्मू एंड कश्मीर ये ऐसे राज्य हैं जिनमें mulberry silk का प्रोडक्शन बहुतायत या फिर बहुत ही हाई अमाउंट में किया जाता है। और अगर बात करें औसत silk प्रोडक्शन की भारत में, तो टोटल और टोटल बानवे परसेंट mulberry silk का प्रोडक्शन इन्हीं राज्यों से होता है। ठीक है, कहाँ कहाँ से? कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, वेस्ट बंगाल, तमिलनाडु एंड जम्मू कश्मीर से 90 परसेंट, ninety two percent silk production होता है अगर औसत silk प्रोडक्शन की बात करें भारत के केस में तो। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं tasar silk worm. Tasar silk worm कैसा दिखता है उसको, ठीक है। Tasar silk is generated by silk worm Antheraea mylita which mainly thrives on the food plant asan, जिसको Terminalia tomentosa बोलते हैं, और अर्जुन Terminalia arjuna नाम से जाना जाता है, एंड साल। तो tasar silk क्या, tasar silk किससे प्रोड्यूस होता है? तो tasar silk प्रोड्यूस होता है जिसका नाम क्या है, Antheraea mylita. ठीक है, Antheraea mylita जो silk worm होता है उसके द्वारा tasar silk का प्रोडक्शन होता है। और ये मेनली डिपेंड करते हैं कौन कौन से प्लांट के ऊपर अपने फीडिंग के लिए, तो आसन जिसको Terminalia tomentosa के नाम से जाना जाता है, arjuna जिसको सभी जानते होंगे अर्जुन ट्री को, Terminalia arjuna, और साल जिसको आप लोग Shorea robusta बोलते हो, इन्हीं की पत्तियों पर ये डिपेंड रहते हैं फीडिंग के लिए और ये tasar silk प्रोड्यूस करते हैं। Tasar silk is also known as a kosa silk. तो tasar silk को, को क्या के नाम से जाना जाता है? tasar silk को कोसा silk के नाम से भी जाना जाता है। It is less lustrous than mulberry silk but has its own feel and appeal. तो यह इसकी बात की जाए कि इसकी mulberry silk की तुलना में यह क्या होते हैं, कम ये लस्ट्रस होते हैं, ठीक है, कम लस्ट्रस होते हैं, लेकिन इनका भी एक अलग क्या होता है, इम्पोर्टेंस होता है। ठीक है, ये कम महत्व होते हैं, इनका इनका इम्पोर्टेंस थोड़ा सा कम होता है कि इनकी mulberry silk की तुलना में, पर ये इनका भी क्या है, इनका एक अलग ही इम्पोर्टेंस होता है। टसर की बहुत ही अलग अलग टाइप्स की भी टसर से भी क्या होते हैं, कपड़े बनते हैं। Tasar silk is mainly produced in the state of Jharkhand, Chhattisgarh and Odisha, besides Maharashtra, West Bengal and Andhra Pradesh. तो हम लोग बात करें tasar silk की, तो tasar silk प्रोड्यूस करने वाले मेजर स्टेट कौन से हैं भारत में? तो झारखंड में अपना छत्तीसगढ़, ठीक है, उड़ीसा, इन सभी में सबसे अधिक प्रोड्यूस किया जाता है tasar silk. ठीक है, महाराष्ट्र, वेस्ट बंगाल और आंध्र प्रदेश में भी प्रोड्यूस किया जाता है, ऐसी बात नहीं है नहीं प्रोड्यूस किया जाता है, लेकिन कम अमाउंट में प्रोड्यूस किया जाता है। तो आप यहाँ टसर देख रहे होंगे, टसर का ये कीड़ा वर्म देख रहे होंगे, और ये इसका adult fly. Tasar culture is mainstay for many tribal community. तो जो हमारे जो आदिवासी या फिर ट्राइबल कम्युनिटीज़ हैं वे tasar silk या टसर कल्चर को क्या करती हैं, बहुत ही अधिक मात्रा में इनको करती हैं। ये उनके इकोनॉमिक्स का अच्छा सोर्स होता है।
नेक्स्ट देखते हैं oak tasar silk worm, ठीक है, oak tasar silk worm, it is finer variety of tasar generated by silk worm Antheraea pyroli, ठीक है। तो इसको ये क्या है, ये फाइन वेराइटी, अदर एक और वेराइटी हमने पढ़ा tasar silk worm, इससे थोड़ी सी ये क्या होती है, थोड़ी सी हायर क्वालिटी की silk जनरेट करती है। और कौन सी स्पीशीज जनरेट करती है, तो एंथेरिया पायरोली, ठीक है, एंथेरिया पायरोली इसको क्या करती है, या एंथेरिया प्रोएली इसको जनरेट करती है। वन मिनट <coughs> कंटिन्यू करते हैं। हाँ, in India they feed on natural food plants of oak Quercus species found in abundance in the sub-Himalayan state covering Himachal Pradesh, Uttar Pradesh, Assam, Meghalaya and Jammu and Kashmir. Okay, तो हम क्या बोले कि इंडिया में, ठीक है, ये स्पीशीज पाई जाती है जो कि इनका जो नेचुरल फूड होता है वो कौन होता है, oak ट्री, जिसको क्वेरकस के नाम से जाना जाता है। ये जो oak ट्रीज होती हैं इनके लीव्स को ये क्या करती हैं, फीड करती हैं। और ये oak ट्रीज बहुतायत में कहाँ पर पाया जाता है, सब हिमालयन एरियाज़ में पाया जाता है। और सब हिमालय एरियन में आप हम लोग बात करें तो मेनली हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, आसाम, मेघालय, जम्मू एंड कश्मीर, तो इन सब रीजन में oak tasar silk worm से silk प्रोड्यूस की जाती है। China is the major producer of oak tasar in the world and this comes from another silkworm which are known as a Antheraea pernyi. तो हम लोग बात करें किसकी, oak tasar silk worm की, तो चाइना क्या है सबसे अधिक प्रोड्यूस करता है पूरे विश्व भर में। विश्व भर में सबसे अधिक चाइना ये oak tasar silk प्रोड्यूस करता है। और ये उनमें एक अलग स्पीशीज ही, एक अलग ही स्पीशीज से ये oak tasar silk प्रोड्यूस की जाती है और उसका नाम है Antheraea pernyi. Next silk worm की बात करें तो eri silk worm, ठीक है, नेक्स्ट silk worm को हम लोग क्या बोलते हैं, eri silk worm बोलते हैं। Also known as a indi and irindi. इस, इस, इस silk worm को क्या क्या नाम से जाना जाता है, ईरी, इंडी तथा इरेंडी के नाम से भी जाना जाता है। किसको, eri silk worm को। Eri silk is the product of domesticated silkworm, ठीक है, Philosamia ricini that feed mainly on castor leaves.
Ericulture is a household activity practised mainly for the protein rich pupa, a delicacy for tribal. क्या बोल रहे हैं हम? डेलिकेसी फॉर द ट्राइबल। क्या बोल रहे हैं? जो eri silk worm होता है ये घरेलू, ठीक है, इसको बहुत, ये हम लोग क्या कर सकते हैं, इसको घर में भी कल्टीवेट कर सकते हैं, जिसको डोमेस्टिकेट किया जा सकता है। और कौन सी स्पीशीज के द्वारा eri silk worm प्रोड्यूस की जाती है? तो फिलोसोमा रिसिनी के द्वारा, ठीक है। और ये मेनली कैस्टर, ठीक है, जो कैस्टर के लीव होती हैं उनको क्या करती हैं, ये ईट करती हैं, ठीक है। Ericulture, eri silk के प्रोडक्शन को ericulture बोलते हैं। और ठीक, इससे ये प्रोटीन रिच pupa निकलता है। कौन, किससे? eri silk worm से, जिसको हम लोग फिलोसोमा रिसिनी बोलते हैं। और ये क्या होता है, protein rich pupa tribal population इसको क्या करते हैं, इसको यूज़ करते हैं, इसको यूटिलाइज करते हैं, अलग-अलग पर्पस के लिए इसको क्या करते हैं, ये यूज़ करते हैं। कौन? ट्राइबल पॉपुलेशन। किसको? ये प्रोटीन रिच pupa को। किसका? eri silk worm का। This silk is known as a ahimsa silk, तो इसको अहिंसा silk के भी नाम से जाना जाता है। The primary food of food plant of this polyphagous insect in castor Ricinus communis. तो इसका जो मेन फीडिंग प्लांट कौन सा है? तो मेन फीडिंग प्लांट है कैस्टर प्लांट, जिसको polyphagous इंसेक्ट इस कैंसर कैस्टर प्लांट, इसको कैस्टर प्लांट इसका क्या है, मेन फीडिंग प्लांट है। The silk is used indigenously for the preparation of chadars, wraps for the own use this tribals. जो, जो ट्राइबल पॉपुलेशन है वो क्या करते हैं, इस silk का यूज़ चादर वगैरह बनाने में ही करते हैं और इनका घरेलू यूज़ करने के लिए बहुत से दूसरे, ठीक है, टेक्सटाइल बनाने में भी ये यूज़ करते हैं ट्राइबल पॉपुलेशन के लोग। In India this culture is practised mainly in north eastern state and Assam. It is also found in Bihar, West Bengal and Orissa. तो eri silk worm culture mainly north, जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट है जैसे कि आसाम, इन सब में किया जाता है। इसके अलावा बिहार, वेस्ट बंगाल और उड़ीसा में भी किया जाता है। नेक्स्ट हम लोग बात करें Muga silk की। ठीक है, नेक्स्ट हम लोग बात कर रहे हैं किसकी, Muga silk की। तो Muga obtained from semi domesticated multi voltine silkworm antheri Antheraea assamensis, ठीक है, एस्थेरिया असामेंसिस। तो जो Muga silk है वो किससे प्राप्त किया जाता है, Antheraea assamensis. Multi voltine silkworm क्या होता है, मल्टी वोल्टाइन मीन्स एक ही ईयर में, एक ही साल में, ठीक है, एक साल में इसकी कितनी जनरेशन, अगर एक जनरेशन प्राप्त की जा रही है, एक साल में इसकी एक ही जनरेशन प्राप्त की जा रही है, तो इसको हम लोग बोलेंगे यूनि, यूनिवोल्टाइन ठीक है, अगर दो जनरेशन प्राप्त की जा रही हैं तो इसको बोलेंगे हम लोग मल्टी, सॉरी, ठीक है, बाईवोल्टाइन या डाईवोल्टाइन। और दो से अधिक जनरेशन अगर एक ईयर में प्राप्त की जा रही हैं तो इसको हम लोग बोलते हैं मल्टी वोल्टाइन silk worm. तो इसका एक ईयर में दो, दो तीन से अधिक बार क्या किया जाता है, तीन से अधिक जनरेशन इसका प्राप्त किया जा सकता है। मतलब तीन बार इसको हम लोग क्या कर सकते हैं, Muga silk कलेक्ट कर सकते हैं, तीन से अधिक। It feed on the leaf of som, sal and other plants. तो ये सोम, सालू ये दूसरे प्लांट्स को ये ईट करते हैं, इनकी पत्तियों को। This silk is known as Assam silk, और इसको असम silk के भी नाम से जाना जाता है। This golden yellow colour silk is prerogative of India and the pride of Assam state. तो असम स्टेट की पहचान है ये येलो कलर की silk, किसकी पहचान है? असम। भारत की भी पहचान है, लेकिन मेनली हम लोग बात करें तो ये असम, ठीक है, असम से इसको, असम की ये क्या है, पहचान है। असम में ये इस प्रकार की Muga silk मिलती है। Muga silk culture is specific to the state Assam and an integral part of tradition and culture that state. तो Muga silk जैसे कि मैं बताया कि ये किसकी विशेषता है, असम राज्य की विशेषता है, और असम में इसको क्या किया जाता है, मेजर अमाउंट में कल्टीवेट किया जाता है। Okay, the Muga silk are high value product is use to produce like saris, ठीक है, मेखलास, चादर। तो Muga silk इनकी क्या होती है, बहुत ही हाई इकोनॉमिक वैल्यू होती है, हाई इकोनॉमिक्स इम्पोर्टेंस होता है, और इससे साड़ीज, ठीक है, मेखलास, चादर इत्यादि बनाने में यूज़ किया जाता है। ठीक है, sericulture स्टेज ऑफ प्रोडक्शन। तो sericulture के अलग-अलग स्टेज ऑफ प्रोडक्शन है। आज हम लोग यहीं तक पढ़ रहे हैं, नेक्स्ट डे हम लोग कंटिन्यू करेंगे। आज हम लोग यहीं तक कंटिन्यू कर रहे हैं, नेक्स्ट डे इससे आगे हम लोग पढ़ेंगे।